हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज हम जानेंगे दोस्तों Xiaomi 14 Pro 5G mobile के बारे में। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, लेकिन दोस्तों वीडियो पूरी देखना, स्किप मत करना दोस्तों। मैं मैं आपको टोटल टोटल फीचर बताऊंगा। दोस्तों Xiaomi 14 Pro specification in Hindi. इसकी रैम दोस्तों बारह जी बी के आएंगी। प्रोसेसर Qualcomm Snapdragon 8 जनरेशन 3 का आएगा। रियर कैमरा पचास एम पी प्लस पचास एम पी प्लस पचास एम पी। फ्रंट कैमरा बत्तीस एम पी का आएगा। बैटरी चार हज़ार चार आठ सौ अस्सी एम एच की आएंगी। Display six point seven three inch का आएगा। और इसकी लॉन्च जो डेट है 25 फरवरी 2024 को ये लॉन्च होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम 14 का इस्तेमाल किया गया है। Custom UI hyper operating system use किया गया है इसमें। परफॉर्मेंस की बात करें तो cheapest Qualcomm Snapdragon Snapdragon 8 generation 13 का इस्तेमाल किया गया है। सीपीयू ऑक्टा कोर का इसमें इस्तेमाल किया गया है। आर्किटेक्चर चौंसठ बिट और फैब्रिकेशन चार एन एम का यूज़ किया गया है। ग्राफिक्स एड्रीनो 750, रैम बारह जी बी की आएंगी। RAM type L P D D R five X का देखने को मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें दोस्तों, इस मोबाइल इस मोबाइल में डिस्प्ले एमोलेड एमोलेड आएगा। स्क्रीन साइज 6.73 इंच का आएगा। रेजोल्यूशन चौदह सौ चालीस इंटू बत्तीस सौ पिक्सल में आएगा। इसका एस्पेक्ट रेशो बीस इंटू नाइन का। पिक्सल डेंसिटी पाँच सौ इक्कीस P P I, screen to body eighty nine point ninety eight percentage में आएंगी। स्क्रीन प्रोटेक्शन इसमें आएगा और बेजल लेस डिस्प्ले यस इसमें आपको देखने को मिलेगा। टच स्क्रीन भी आपको देखने को मिलेगा और H D R ten H D R plus support करेगा ये मोबाइल। रिफ्रेश रेट एक सौ बीस एस जेड। और रियर कैमरे की बात करें तो कैमरा सेटअप ट्रिपल, मतलब ट्रिपल कैमरा आएगा, तीन कैमरे आएंगे। रेजोल्यूशन कैमरा प्राइमरी कैमरा पचास एम पी का और सेकेंडरी कैमरा पचास एम पी का, ट्रे ट्रेटेरी पचास एम पी का second camera. Auto focus auto focus देखने को मिलेगा। ओ आई सिस्टम भी इसमें मिलेगा। फ्लैश ड्यूअल फ्लैश आएगा। कलर एलईडी फ्लैश इमेज आठ हज़ार एक सौ पचास इंटू छः हज़ार एक सौ पचास पिक्सल में देखने को मिलेंगी। सेटिंग एक्सप्यो श्योर कंप्रेशन इसका कंट्रोल सिस्टम देखने को मिलेगा। शूटिंग मोड भी इसमें आपको देखने को मिलेगा। कैमरा इसमें प्राइमरी बत्तीस एम पी का आएगा और वीडियो रिकॉर्डिंग भी इसमें आप कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप इसमें कर सकते हैं। उन्नीस सौ बीस इंटू एक हज़ार अस्सी पिक्सल में आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे इसमें। स्टोरेज की बात करें तो इंटरनल मेमोरी दो सौ छप्पन जी बी का देखने को मिलेगा। एक्सपांडेबल इसमें मेमोरी नहीं है। O T U S B O T G cable support करेगा mobile. Storage type U F S four point zero.
स्टोरेज दो सौ छप्पन और और इसमें यूएसबी का सपोर्ट, ये सपोर्ट करेगा। दोस्तों वीडियो स्किप मत करना, आपको पूर टोटल इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा। नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की बात करें तो आ, सिम आप डुअल सिम देखने को मिलेगी इसमें। आ, SIM size nano SIM network ये सपोर्ट करेगा four G, three G, two G और फाइव जी। तो ये मोबाइल है ही VoLTE yes, five G hand, four G band, band, three G band, two G band, G P R S E D G, SIM two, WiFi भी इसमें आ, चलेगा। वाईफाई फीचर के काफ़ी इसमें वाईफाई डायरेक्ट मोबाइल हॉटस्पॉट का यूज़ किया गया है और ब्लूटूथ इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। जीपीएस है इसमें, एनएफसी यस आप एनएफसी भी है, USB mass storage device, USB connectivity charging करेगा ये। मल्टीमीडिया की बात करें तो एफएम रेडियो इसमें नहीं है, stereo speaker yes, loud speaker इसमें मिलेगा, ऑडियो जैक भी यूएसबी टाइप सी में देखने को मिलेगा, ऑडियो फीचर डॉल्बी एटमॉस का इसमें देखने को मिलेगा। सेंसर की हम बात करें तो फिंगर प्रिंट सेंसर इसमें देखने को मिलेगा, fingerprint sensor position on screen size पर मिलेगा। Fingerprint sensor type optical, other sensor light sensor, proximity sensor, accelerometer और गायरोस्कोप सेंसर देखने को मिलेगा। दोस्तों मैसेज गुड मैसेज ट्यूबर को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। Always be happy, have a nice day.